आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो बीए बीएससी बीकॉम के सेकेंड सेमेस्टर के छात्रों के लिए एक अनिवार्य प्रश्न पत्र है, जिसका नाम है first aid and health, जिसको आप लोग बोलते हैं प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य। क्या? प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य। तो इस सब्जेक्ट की जो परीक्षा होती है ना, ये B A B S C B com के सेकेंड सेमेस्टर के छात्रों को देनी ही देनी होती है। ये अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है, को करिकुलर सब्जेक्ट, ठीक है, कंपलसरी सब्जेक्ट होता है। इसकी जो परीक्षा है वो ऑब्जेक्टिव यानी कि ऑप्शन, मतलब कि एक क्वेश्चन रहता है, चार ऑप्शन रहते हैं, जो सही होता है उसे आप लोगों को एक सीट मिलेगी, उस पर आपको फिल करना होता है, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होते हैं, जिनको नहीं मालूम उनके लिए, ठीक है। और इसमें जितने भी क्वेश्चन आएंगे आप सभी की वो चार यूनिटों से जुड़कर आएंगे। देखिए, पहला जो यूनिट है आपका ये है गया प्राथमिक चिकित्सा का परिचय, दूसरा तांत्रिक तंत्र तथा वो, ठीक है, उधर से संबंधित प्राथमिक चिकित्सा त्वचा और पूरा यहाँ पर पढ़ लीजिए, ठीक है। और तीसरे यूनिट आधारभूत यौन शिक्षा और चौथा मानसिक स्वास्थ्य व मनोवैज्ञानिक प्राथमिक चिकित्सा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हमने ये सारे डिस्कस कर रखे हैं और पुरानी वीडियो हमने इनके बारे में डिस्कस कर रखा है। आज की इस वीडियो में बात करेंगे सेकेंड यूनिट से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में और भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो का सबसे पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे। आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है वो है कि डिप्थीरिया किस विषाणु से फैलता है। एक रोग होता है, ठीक है, वो मतलब बताया जा रहा है इन ऑप्शनों में से किस विषाणु की वजह से फैलता है, वो आपको बताना है। तो चार ऑप्शन देगी, इनमें जो राइट आंसर होगा जिन छात्रों को मालूम बेशक कमेंट में जरूर बताएंगे। चलिए इसका राइट आंसर हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आ, ठीक है, क्लेक्स लियोरर, ओके, क्लेक्स लियोअर बेसिलस, ये ऑप्शन राइट होगा, इस विषाणु फैलता है, ठीक है, ये वाला आ नंबर। नेक्स्ट है कि काली खांसी नामक संक्रामक रोग का संप्रीत काल क्या है। मतलब कि काली खांसी जो होती है, ये जो रोग लग जाता है तो ये कितने दिन तक, मतलब कितने दिन तक ये बना रहता है, ये समस्या है काली खांसी नॉर्मल, ठीक है, उसका समय काली अवधि कितनी है, तो उसकी जो अवधि है वो करीब करीब छः से अट्ठारह दिन तक ये आपको संक्रमण हो सक मतलब कि रह सकता है, अगर आप लोग समय रहते अगर इसका जो दवाई है या फिर मेडिसिन नहीं लिए तो, ठीक है। बा नंबर राइट आंसर होगा, ओके। अब नेक्स्ट प्रश्न है कि हैजा किसके द्वारा फैलने वाला रोग है। एक बीमारी जिसका नाम है हैजा, आपने सुना भी होगा, तो ये किस कैसे फैलता है, ठीक है। तो ये जो है ना वो जल द्वारा फैलता है। जल दूषित जल होता है, फिर जल साफ नहीं रहता है या फिर किसी प्रकार की जल में समस्या रहती है, तो आपको इस बीमारी इससे आपको सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि एड्स की जानकारी कब हुई, मतलब कि एक बहुत ही गहरी और बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड ये समस्या है एड्स, और लगभग लगभग बहुत कॉमन हो चुकी है, लगभग सभी को अंदर देखने को मिल रही है, मतलब कि ज़्यादातर लोगों के अंदर। तो इसकी जानकारी कब हुई थी, ठीक है, तो वो आपको बताना है। तो इसकी जो जानकारी हुई वो सन 1981 में हुई थी, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर सा हो जाएगा। ओके, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के समझते हैं कि ए, निम्न में से कौन सा विषाणु पोलियो रोग का नहीं है? तो ऑप्शन एक है लेसिनस लियोन विषाणु, या फिर ब्रूनहिल्डी विषाणु, या फिर बैसिलस टिटनेस स्टेडियम टे, टेटनाई। ठीक है, तो ये जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से पोलियो रोग का कौन सा विषाणु नहीं है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन देंगे, इनमें राइट आंसर हो जाएगा दा, ठीक है, बैसिलस टेटनस स्टेडियम टेटनाई। ओके, चलिए ये राइट आंसर होगा दा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न इसी में है कि गर्दन में स्वर, ठीक है, स्वर यंत्र के नीचे श्वास प्रणाली के दाईं एवं बाईं ओर पाई जाती है कौन सी ग्रंथि पाई जाती है? ध्यान से सुनेंगे, गर्दन में स्वर यंत्र के नीचे श्वास प्रणाली के दाईं और बाईं में कौन सी ग्रंथि पाई जाती है? पहला थायराइड ग्रंथ, पैराथायराइड, ठीक है, पिट्यूटरी, थाइमस ग्रंथि, ठीक है। तो ये इनमें ऑप्शन जो देंगे इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वो हो जाएगा आ नंबर, ठीक है, थायराइड ग्रंथ पाई जाती है। याद रखें कौन सी, थायराइड ग्रंथ। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। ओके, सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण आप लोगों के समस्त मैंने तैयार किए हैं, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें, हो सकता है आपको काफ़ी हेल्प मिल जाए आपके एग्जाम में, ध्यान से बने रहिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि थायराइड ग्रंथ की अधिक सक्रिय होने की दशा क्या कहलाती है? मतलब जब अधिक एक्टिव हो जाता है, जब ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, तो उसको क्या कहलाती है वो दशा, वो कंडीशन, तो उसको कहा जाएगा, ध्यान रखेंगे, अत्या, ठीक है, अत्यावटुता कहेंगे। बा नंबर राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि इंसुलिन हार्मोन जो हार्मोन होता है किससे स्रवित होता है? ठीक है, ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number the beta cells से जो है ना वो, ठीक है, इंसुलिन हार्मोन जो होता है ना वो स्रवित होता है, द नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि इंसुलिन की अधिकता से रक्त में अधिक हो जाती है, क्या कौन सी, मतलब कौन सी चीज़ अधिक हो जाती है इंसुलिन की अधिकता से रक्त में, खून में, ब्लड में, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन देंगे इनमें राइट आंसर हो जाएगा बा नंबर, ग्लूकोज की मात्रा से, ठीक है, ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, अधिक हो जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि तपेदिक के रोगाणु को कहते हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, यानी कि माइक्रो, ठीक है, माइक्रोबैसिलस ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, पे तपेदिक के रोगाणु को कहते हैं, ठीक है, इसको हम इस नाम से भी जानते हैं, ठीक है, माइक्रोबैसिलस ट्यूबरक्लोसिस, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि रचना के दृष्टि से कान के प्रमुख भाग हैं, रचना की दृष्टि से कान के प्रमुख भाग कितने हैं? तो कुल हैं इसके तीन भाग। ऑप्शन नंबर राइट आंसर होगा बा, ओके, ध्यान रखेंगे। अंतःकर्ण में स्थित है, अंतःकर्ण में जो स्थित है उसका नाम है ठीक है, ध्वनि, ठीक है, ध्वनिग्राही अंग, आ नंबर राइट आंसर। अगला है कि व्यायाम से लाभ होता है, रक्त यानी कि ब्लड का सब संचार है वो अधिक हो जाता है, मांसपेशियां बलिष्ठ होती हैं, कार्य क्षमता एवं रोग रोधक क्षमता बढ़ती है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर उपयुक्त में से सभी होगा। व्यायाम करेंगे तो आपको काफ़ी लाभ मिलेगा और आप खासकर आपको रोग से मुक्त होंगे और भी बहुत सारे लाभ होंगे, आपको पूरा दिन एनर्जेटिक फील होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लें कि भोजन होना चाहिए, भोजन होना चाहिए व्यक्ति की आयु एवं कार्य के अनुसार, मौसम के अनुसार, संतुलित एवं पौष्टिक तत्वों वाला। तो भोजन जो होना चाहिए वो भाई होना चाहिए आयु एवं कार्य के अनुसार भी, ये भी जरूरी है, मौसम के अनुसार भी, संतुलित एवं पौष्टिक भी होना चाहिए। इसलिए उपर्युक्त में से या फिर इनमें से सभी राइट आंसर होंगे, ठीक है, क्योंकि ये सभी होने चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न है कि विद्यालय क्लिनिक में क्या साज सज्जा होनी चाहिए? तो भार मापने की मशीन और आँखों का परीक्षण करने के लिए, ठीक है, नैलन के कार्ड, हेमग्रेन की ऊन टेप एवं प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स, उपयुक्त में से सभी। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा दा, ठीक है, ये सभी होने चाहिए, उपयुक्त में से सभी, ये सारी चीज़ें उपलब्ध होनी चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न है कि विश्वविद्यालय सॉरी विद्यालय नर्स का प्रमुख कार्य, तो विद्यालय नर्स का जो प्रमुख कार्य होता है वो होता है बालकों का इतिहास तैयार करना, छोटी-छोटी चोटों में बालकों को प्राथमिक चिकित्सा प्रदान करना, विद्यालय क्लिनिक में रोगी को देखभाल करना, यानी ये सभी हैं, इसलिए राइट आंसर दा हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि निकटता दृष्टिता दोष में अच्छ गोलक हो जाता है। निकट दृष्टिता दोष में अच्छे गोलक हो जाता है, लंबकार होता है या फिर गोलाकार होता है या फिर असम होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बा नंबर, ठीक है, लंबाकार होता है, ठीक है, हो जाता है। अगला है कि दृष्टि वैषम्य रोग उत्पन्न होता है, तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आ नंबर, कॉर्निया के क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर तलों में अनियमित वक्रता के कारण ये रोग होता है। अगला प्रश्न है कि कर्णफेर के लक्षण क्या है भाई? तो कर्णफेर के जो लक्षण हैं वो है कान के नीचे सूजन आ जाती है, ठीक है, इस जो एक बीमारी कर्णफेर, इसमें ये लक्षण दिखते हैं कि कान के नीचे आपको सूजन हो जाती है, सा नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि जीवाणुओं द्वारा रोग होता है, कौन सा रोग होता है जीवाणुओं के द्वारा? तो जीवाणुओं के द्वारा जो रोग होता है, ध्यान से सुनेंगे, उसका नाम है pneumonia, the number right answer. अगला प्रश्न है कि वायु द्वारा फैलने वाला रोग, तो हवा के द्वारा फैलने वाला जो रोग है उसका नाम है चेचक, ठीक है, चेचक ध्यान रखेंगे, जिसको आप लोग सुना होगा बड़ी माता छोटी माता के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ठीक है, टाइफाइड फैलाने वाला जीवाणु कौन है? जो टाइफाइड बीमारी है इस किस जीवाणु की वजह से फैलती है, वो कौन सा जीवाणु है, ठीक है, उसका नाम बताइए। ऑप्शन यहाँ पर दिए गए, इनमें जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा बा, ठीक है, सल्मोनेला, नेला टाइफी जीवाणु के कारण टाइफाइड फैलता है। अगला प्रश्न है कि फेफड़ों के तपेदिक में लक्षण क्या दिखते हैं या फिर क्या लक्षण होते हैं फेफड़ों के तपेदिक में? तो ऑप्शन आपको दिए गए, इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा द नंबर, ठीक है, उपरोक्त में से सभी, यानी कि फेफड़ों में कमज़ोर हो जाते हैं, सांस फूलने लगती है, ऑक्सीजन ग्रहण नहीं कर पाते, सारी समस्या होती है, इसलिए राइट आंसर द होगा, उपरोक्त में से सभी। अगला प्रश्न है कि ध्यान से सुनेंगे कि वेरियोला वायरस से फैलता है, वेरियोला वायरस जो होता है उससे क्या फैलता है? तो यहाँ पर ऑप्शन देंगे, इनमें राइट आंसर हो जाएगा चेचक, ठीक है, ओके। और मैं आपको ये भी बता दूँ, बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, लेकिन कौन कौन से महत्वपूर्ण हैं आपकी परीक्षा के लिए वो हम आपको बताने का प्रयास करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं। अगला प्रश्न है कि क्षय रोग फैलता है, तो क्षय रोग जो फैलता है वो किसके द्वारा फैलता है? तो जो क्षय रोग है वे वैसिलस द्वारा फैलता है, क्या? ब नंबर वैसिलस द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है कि ग्रहणी के बाद छोटी आंत के भाग को क्या कहा जाता है या फिर कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर है वो आपको बताना है। बहुत ही हाई लेवल का और जनरली कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। वो कहेंगे मध्यांत्र, ठीक है, राइट आंसर आ हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर में यकृत कहाँ स्थित होता है, ठीक है, लीवर इसको बोलते हैं, ठीक है। तो मानव शरीर में जो यकृत है, ठीक है, वो पेट में होता है। सॉरी सॉरी मिस्टेकिंग हुई, हम आपको बता रहे हैं फिर से इसका आंसर राइट फिर से, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा फिर से। ए, मानव शरीर में यकृत कहाँ स्थित होता है? तो मानव एक शरीर में जो यकृत होता है वो उदर गुहा के पास होता है, ठीक है, उदर गुहा के जस्ट ऊपर होता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मानव यकृत के वजन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, मतलब कि कितने ग्राम का होता है ये आपको बताना है, ठीक है। राइट आंसर इसका हो जाएगा 1.44 किलोग्राम से 1.66 किलोग्राम तक होता है, ये राइट आंसर होगा। अगला कि आंतरिक अंग एवं बाहरी ऊतक को ढकने के लिए उत्तरदायी ऊतक को क्या कहा जाता है? तो उस ऊतक का नाम है, ठीक है, उपकला ऊतक, ठीक है, उपकला ऊतक सा नंबर सही होगा। अगला प्रश्न यहीं पर आपको दिख रहा होगा कि शरीर को गति प्रदान करने वाले ऊतक को कहा जाता है। तो शरीर को गति प्राप्त, ठीक है, गति प्रदान करने वाले कारक, सॉरी, ऊतक को कहा जाता है, ध्यान से महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, ये सा नंबर, ठीक है, राइट आंसर होगा पेशी ऊतक कहा जाता है। अगला कि जो शरीर के अंदर एवं बाहर परिवर्तनों का पता लगाता है एवं क्रिया क्षमता द्वारा प्रतिक्रिया करता है, उस ऊतक का क्या नाम है, ठीक है, तो उस ऊतक का नाम है तांत्रिक ऊतक, ठीक है, तंत्रिका ऊतक, ठीक है, तंत्रिका ऊतक। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्तर उपकला को, ठीक है, उपकला एवं ढकने के श्रेणी से संबंधित है, संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा स्तर उपकला एवं ढकने के श्रेणी से संबंधित नहीं है? तो उसको कहेंगे आप सभी ध्यान से सुनेंगे, राइट आंसर का ग्रंथियों का उपकला कहेंगे उसको, ग्रंथियों का उपकला, ए नंबर। जिसमें कोशिकाओं की दो या दो से अधिक परतें होती हैं जो कोर ऊतक की रक्षा करती हैं, उस उपकला का नाम क्या है? तो उसका उपकला का नाम है स्तरीकृत उपकला, सा नंबर राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि प्रोटीन का पाचन शरीर के किस अंग में शुरू होता है? तो प्रोटीन का जो पाचन है वो शरीर के, ठीक है, पेट से प्रारंभ होता है, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, पेट से, द नंबर राइट आंसर होगा। सॉरी यहाँ पर मिस्टेकिंग हुई, फिर से हम आपको बता रहे हैं, ठीक है, रुक जाइए एक सेकेंड, एक सेकेंड, आंसर पेट होगा, ठीक है, बा पेट से शुरू होता है। ओके चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि आहार नाल के सबसे बड़े भाग का क्या नाम है? आहार नाल जिससे आप लोग को खाना जो खाते हैं वो जाता नहीं है, तो उसका जो सबसे बड़ा भाग है उसको किस नाम से जानते हैं? ठीक है, तो उसको जानते हैं हम छोटी आंत के नाम से। अगला है कि शरीर में उपस्थित सबसे कठोर पदार्थ का नाम बताइए। तो शरीर में उपस्थित जो सबसे कठोर पदार्थ है उसका नाम है इनेमल। क्या नाम है? इनेमल। अगला क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा होगा, ध्यान से सुनेंगे कौन सा क्वेश्चन है कि भोजन हमारे शरीर के किस अंग में अवशोषित होता है? तो जो भोजन है वो हमारे शरीर में छोटी आंत में अवशोषित होता है, ठीक है। लार पीएच होता है कितना होता है? ठीक है, तो लार का जो पीएच होता है वो होता है, ध्यान से सुनेंगे, 6.8 पीएच होता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपको दिख रहा होगा कि ग्रास नली जोड़ती है, तो ग्रास नली किसको जोड़ती है? ध्यान से सुनेंगे, तो ग्रास नली जो है वो जोड़ती है गले से पेट तक, ठीक है, गले से पेट तक, राइट आंसर दा हो जाएगा, ठीक है, सॉरी दा नंबर, ठीक है, बा नंबर, बा नंबर, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, फिर से हम आपको बता दे रहे हैं, बा नंबर गले से पेट तक, बा नंबर। अगला प्रश्न आप लोगों के समझते हैं कि ग्रास नली को कहा जाता है, तो ग्रास नली को कहा जाता है आहार नाल, राइट आंसर आ हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ग्रास नली श्वसन के लिए है, ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, तो ग्रास नली जो है वो पश्च के लिए है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पेट बना है कितने भागों से, तो जो पेट है वो आपका बना है तीन भागों से, ठीक है। अगला है कि बड़ी आंत के पहले भाग को कहा जाता है, ठीक है, तो बड़ी आंत के पहले भाग को कहा जाता है सीकम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बड़ी आंत के दूसरे भाग को, ठीक है, बड़ी आंत के दूसरे भाग कोलन में होता है, क्या होता है, कौन सा अंग, ठीक है, अवरोही अंग, अवरोही या फिर अनुप्रस्थ अंग। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा द, उपरोक्त में से सभी, ये सभी होते हैं, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा द। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि भाई आंसू उत्पन्न करने वाली ग्रंथियाँ, जब आप लोग आंसू बहाते हैं, रोने लगते हैं, तो वहाँ पर कौन सी ग्रंथि उत्पन्न होती है, ठीक है, तो वहाँ पर होती है अश्रु, जिसको बोलते हैं बा नंबर राइट आंसर, ठीक है। स्वाद का अंग कौन है यहाँ पर, बहुत ही कॉमन और सिंपल प्रश्न है, जीभ आप सभी को मालूम ही होगा। शारीरिक शिक्षा में समावेश किया जाता है, तो शारीरिक शिक्षा में समावेश किया जाता है, खेल को भी किया जाता है, व्यायाम, शारीरिक शिक्षा को, इसलिए यहाँ पर राइट आंसर उपर्युक्त में से सभी द हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा व्यक्ति के उन सभी अनुभवों का योग है जिन्हें व्यक्ति ठीक है गति क्रिया के माध्यम से प्राप्त करता है, ये कथन किसका है? तो ये जो कथन है, ध्यान से सुनेंगे, ये कथन है ओवर ट्यूमर का, ठीक है, आ नंबर। अगला शारीरिक शिक्षा का क्षेत्र कहलाता है, तो शारीरिक शिक्षा का क्षेत्र कहलाता है the, the number right answer होगा, क्योंकि योगिक क्रियाएं भी हैं, जिम्नास्टिक भी है, खेलकूद भी है, इसलिए द हो जाएगा। अगला है कि शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए आवश्यक है, आप सभी को शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए बहुत ही जो ज़रूरी है वो है आपका व्यायाम करना, ठीक है, एक्सरसाइज करना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जिम्नास्टिक लाभदायक होता है, तो जिम्नास्टिक जो लाभदायक होता है वो होता है शरीर को सुडौल, ठीक है, सुडौल बनाने के लिए, संतुलित बनाने के लिए, ये दोनों है, इसलिए राइट आंसर सा हो जाएगा, दो, आ और बा दोनों, ठीक है। छोटी उम्र में बालकों के लिए आवश्यक है, तो छोटी उम्र में बालकों के लिए जो आवश्यक है वो है पूरक खेल, द नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मर्चिंग, ध्यान से सुनेंगे, मर्चिंग, एथलेटिक्स, ड्रिल इत्यादि के लिए विधि प्रयोग में लाई जाती है, कौन सी विधि लाई जाती है? यहाँ पर ऑप्शन देंगे, इनमें राइट आंसर हो जाएगा आदेश विधि प्रयोग की जाती है, फिर प्रयोग में लाई जाती है। अगला है कि मानव पाचन तंत्र की प्रक्रिया, प्रक्रिया में शामिल चरणों को सही क्रम में व्यवस्थित करें, ठीक है, व्यवस्थित करें। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको हम इग्नोर करेंगे, कोई हार्ड लेवल का नहीं है, ये नॉर्मल क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आयरिस का मुख्य शरीर किसके द्वारा बनता है? तो जो बनता है उसका नाम है दृष्टि चक्र के द्वारा, ठीक है, राइट आंसर बा होगा। अगला क्वेश्चन है कि क्वेश्चन है कि कांच की सतह के पीछे के भाग को कहा जाता है, तो कांच होता है उसके पीछे की सतह को भाग जो होता है उसको कहा जाता है पार्स प्लाना, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आँख के उस भाग का नाम बताइए जहाँ से टेरिस यानी कि आंसू उत्पन्न होते हैं, ठीक है, तो उसका आप लोग को नाम पता है, मैंने भी आपको बताया है जस्ट थोड़ी देर पहले, ठीक है, उसका नाम है क्या, अश्रु उपकरण, द नंबर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि तीन झिल्लीदार वाहिकाएं यूट्रिकल में खुलती हैं तथा वाहिकाओं का फैला हुआ सिरा कहलाता है। क्या कहलाता है? वो कहलाता है मेलियस। क्या कहलाता है? मेलियस, द नंबर. अगला कि कान की अस्थियों का भाग, कान के अस्थियों का भाग है ये सारे हैं और बा और सात तीनों, ठीक है। शरीर की सबसे बड़ी तंत्रिका, तो शरीर की जो सबसे बड़ी तंत्रिका उसका नाम है आसन तंत्रिका, याद रखेंगे आसन तंत्रिका। अगला क्वेश्चन की वमन केंद्र है, तो वमन केंद्र जो है वो है, ठीक है, मेजुर, ठीक है, फिर से क्वेश्चन पढ़ेंगे, वमन केंद्र है मेरूर, ठीक है, मेरु रज्जु शीर्ष, ठीक है, मेरुर रज्जु शीर्ष। अगला क्वेश्चन है कि मस्तिष्कावरण में होती हैं कितने परतें, तो ठीक है, तो उसमें कुल परतें होती हैं तीन, आ नंबर। अगला क्वेश्चन कि दृष्ट क्षेत्र में उपस्थित होता है, तो दृष्ट क्षेत्र में जो उपस्थित होता है उसका नाम है पश्चक पालखंड, ठीक है, पश्चक पालखंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आँख को बंद करने वाली कौन सी मांसपेशियां हैं, तो आँख जब बंद करती है तो वहाँ पर कौन सी मांसपेशियां काम करती है, उसका नाम है बा, यानी कि शंख पेशी, याद रखेंगे शंख पेशी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मीठे स्वाद के लिए ए, स्वाद, ठीक है, कलिकाएं जीभ के ऊपर स्थित होती हैं, पीछे, नोक में, अंत में, मध्य में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पीछे होती हैं, आ नंबर। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है कि ललाट खंड को शंख, ललाट शंख खंड को शंख टेम्पोरल खंड से अलग किया जाता है किसके द्वारा? ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, जो राइट है वो आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आ, ठीक है, पश्चिमवक, ठीक है, प्रामस्तिष्क परिखा द्वारा। अगला है कि पूर्व काल में पश्च की सतह तक के मध्य के क्षेत्र को क्या जा, कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है वर्मिस, ठीक है। प्रतिच्छेदी करने वाले एक्सोन के नेटवर्क को कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है, ध्यान से सुनेंगे, क्या कहा जाता है? प्लेक्सस कहा जाता है। सा नंबर राइट आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है कि नेत्र गति नियंत्रित होती है, तो नेत्र गति जो है वो नियंत्रित होती है चक्रक तंत्रिका द्वारा। अगला है कि प्रामस्तिष्क प्रांतस्था यथार्था एवं सटीक रूप से समन्वित अंग गतिविधियां को लाने के लिए कौन सी मार्ग मोटर सिंगल ले जाते हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आ, ठीक है, प्रथा, ठीक है, प्रांतस्थ मेरुदंड मार्ग। अगला है कि न्यूरॉन्स विभिन्न परतों से ढके हुए होते हैं, वो कौन से होते हैं, वे होते हैं उनका क्या नाम है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए, इनमें राइट आंसर आपका हो जाएगा सा नंबर, क्योंकि आ और बा दोनों है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की मस्तिष्क के बाहरी आवरण को कहते हैं, तो मस्तिष्क के बाहरी जो आवरण होता है उसको कहेंगे हम मस्तिष्कावरण, ठीक है, आ नंबर राइट आंसर होगा।
अब नेक्स्ट प्रश्न है कि पांच इंद्रियों का वर्गीकरण किसने किया है, कौन से विद्वान ने, ठीक है। तो पांच इंद्रियों का जो वर्गीकरण किया है उनका नाम है अरस्तु, ठीक है, जो कि समा ओ पॉलिटिकल साइंस के जनक भी हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जीभ में स्वाद कलिकाएं होती हैं जो स्वाद के अनुभव में सहायता करती हैं, जिन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें कहा जाता है स्वादन, आ नंबर। अगला क्वेश्चन है कि तपेदिक से बचाव के लिए बी सी जी का टीका कब दिया जाता है, ठीक है, कितने माह में? तो उसका जो टीका दिया जाता है वो दिया जाता है सात दिन में, ठीक है, याद रखेंगे सात दिन। पाचन एक क्रिया है, राइट आंसर इसका हो जाएगा रासायनिक एवं यौगिक, ठीक है, ये दोनों हो जाएंगे। आहार नल नाल कितने मीटर लंबी होती है? तो आहार नाल जो होती है वो नौ मीटर लंबी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांत का बीच का हिस्सा क्या कहलाता है? तो दांत के जो बीच का हिस्सा होता है, ध्यान से सुनेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, दांत के बीच के हिस्सों को कहा जाता है पल्प, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अक्ल बाढ़ किसे कहते हैं, जिसको आप लोग बोलते हैं अक्ल के दांत निकल रहे हैं, ठीक है, तो वही प्रश्न है, अक्ल बाढ़ किसे कहते हैं? तो अक्ल बाढ़, ठीक है, बोलते हैं चक्रवर्णक को, ठीक है, सॉरी चावर्णक को, चावर्णक को। अगला क्वेश्चन है कि मस्तिष्क को घेरने वाले मस्तिष्कावरण को आ, के रूप में जाना जाता है, कपाल मस्तिष्कावरण के रूप में, या फिर मेरुदंड, या फिर इनमें से दोनों, या फिर कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका आ नंबर, कपाल मस्तिष्कावरण के द्वारा, ठीक है, के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि कपाल के आंतरिक भाग के साथ स्थित पहली सबसे बाहरी झिल्ला है, कौन सी है? यहाँ पर ऑप्शन देंगे, इनमें राइट आंसर हो जाएगा बा, ठीक है, दृढ़तानिका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की मस्तिष्क एक हड्डी की संरचना में घिरा होता है जिसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है उसे? ध्यान रखेंगे, उसे कहा जाता है कपाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ठीक है, प्रमस्तिष्क में सिलवट्टो मोट के बीच गहरे ठीक खांचे के रूप में जानते हैं, किसको जानते हैं? उसका नाम है विदर, विदर के नाम से जानते हैं, के रूप में जानते हैं। ओके, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रासायनिक पदार्थों से जले भाग को ठीक है, क्या किया जाता है? ठीक है, रासायनिक पदार्थ से जले भाग को क्या किया जाता है वो आपको बताना। तो रासायनिक जले भाग को त्वचा के रसायन को शीघ्र शीघ्र हटाएं जल्दी से, ठीक है। रोगी कब पानी से डरने लगता है? तो जो रोगी है वो डरता है जब पागल कुत्ते काटने पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जल द्वारा फैलने वाला रोग, जल द्वारा फैलने वाला रोग है इस इन ऑप्शनों में से, ठीक है, वो है डिप्थीरिया, ठीक है। ध्यान से सुनेंगे कौन सा है, ठीक है, डिप्थीरिया, ठीक है, द नंबर। अगला प्रश्न है कि टाइफाइड रोग में आहार देना चाहिए, ठीक है, तो कौन सा आहार देना चाहिए, कौन सा खाना देना चाहिए, किस प्रकार का, वो आपको देना चाहिए हल्का तथा सुपाच्य, ठीक है, बा नंबर। अगला क्वेश्चन कि वायु मार्ग में अवरोध आ जाने पर श्वास का अंदर या बाहर जाना हो जाता है, आसान कठिन, कौन सा ऑप्शन होगा इसमें राइट आंसर? इसका हो जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बा नंबर राइट आंसर होगा, ठीक है, कठिन हो जाता है, ठीक है, वायु मार्ग अवरोध आ जाने पर श्वास का अंदर या बाहर जाना कठिन हो जाता है। अगला प्रश्न है कि जब मस्तिष्क की विकृत दशा के कारण साफ ना लिया जा सके तो तुरंत कृत्रिम श्वास देना चाहिए, पीठ थपथपाना चाहिए, क्या करना चाहिए आपको? करना चाहिए तुरंत कृत्रिम श्वास देना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मस्तिष्क का कौन सा आवरण तनिका एवं मृद तनिका को अलग करता है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ब नंबर, ठीक है, मध्य आवरण, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि जन्म के साथ प्राप्त होने वाली प्रतिकृ ठीक है, प्रतिकारिता कौन सी है? तो जन्म के साथ जो प्राप्त होने वाली, ठीक है, प्रतिकारिता है उसका नाम है प्राकृतिक। अगला क्वेश्चन कि चेचक के टीके से प्राप्त प्रतिकारिता कितने वर्ष के लिए होती है? तो वो होती है तीन से चार साल के लिए, ब नंबर राइट आंसर। तो आज के इस वीडियो में करीब करीब हमने सौ क्वेश्चन के करीब डिस्कस किया और उसका आंसर बताएं। आप सभी के समस्त महत्वपूर्ण प्रश्न भी रखें। जरूरी नहीं कि इसमें सभी प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, लेकिन कुछ प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे। बाकी अगर आप अच्छे से तैयार करेंगे तो आपको हेल्प मिल जाएगी। हमारी और बहुत सी वीडियो चैनल पर पड़ी है, प्ले लिस्ट में जाके आप लोग चेक कर सकते हैं। प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर बहुत सारी वीडियो उनको वॉच करिए और आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और मैं आपको ये भी बता दूँ, अगर आपकी परीक्षा लगी है, जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा उसमें आप लोग लास्ट वाला सिलेक्ट करेंगे, जो होगा इनमें से कोई नहीं या फिर उपरोक्त में से सभी राइट आंसर, जैसे दा हो, यहाँ दा है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हो उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी या इनमें से कोई नहीं, यही ज़्यादातर सिलेक्ट करिएगा, ध्यान रखेंगे। ये आपको ट्रिक में बता रहा हूँ। बस मिलते हैं एक और नई वीडियो में। पीडीएफ प्राप्त करना है इसकी तो आप Telegram व्हाट्सएप से ज्वाइन हो सकते हैं। जय हिंद।